जय हिंद, मैं हूं अरुण कुमार और आप मेरे साथ पढ़ रहे हैं भारत का भूगोल। आज का हमारा टॉपिक है purvottar की पहाड़ियाँ या PURVANCHAL HIMALAYA। देखिए दोनों अलग चीज़ें हैं, हम आगे जानेंगे। PURVANCHAL HIMALAYA अलग है, purvottar की पहाड़ियाँ अलग विषय है। पूर्वांचल PURVANCHAL HIMALAYA purvottar की पहाड़ियों में ही सम्मिलित है। तो चलिए चलते हैं PURVANCHAL HIMALAYA की यात्रा पर मेरे साथ। देखिए अभी हमने देखा कि हिमालय को अब तक हम जो हिमालय के बारे में पढ़ रहे हैं, अभी इसके बारे में हम तीन या चार लेक्चर बना चुके हैं, पहले आप जाके वो देखिएगा। तो हिमालय के बारे में हम देख चुके हैं कि हिमालय को हम तीन हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं, ट्रांस हिमालय, मुख्य हिमालय और purvottar की पहाड़ियाँ, purvottar हिमाचल सॉरी purvottar हिमालय। तो purvottar हिमालय आज का हमारा टॉपिक है, purvottar हिमालय। PURVANCHAL HIMALAYA, PURVANCHAL HIMALAYA है ब्रह्मपुत्र से मिजोरम तक। हमने देखा था जब हमने हिमालय का प्रादेशिक विभाजन किया था तो ब्रह्मपुत्र से लेके मिजोरम तक का जो क्षेत्र है उसे हम कहते हैं PURVANCHAL HIMALAYA। और सिक्किम से लेके और पूरे नॉर्थ ईस्ट में जो हमारे आठ स्टेट हैं, उन आठ स्टेट में जितनी भी पहाड़ियाँ हैं उसे कहते हैं purvottar की पहाड़ियाँ। PURVANCHAL HIMALAYA क्या है? ब्रह्मपुत्र से लेके मिजोरम तक टोटल आठ स्टेट हैं हमारे नॉर्थ ईस्ट में। देख लेते हैं, देखिए ये आठ स्टेट हैं नॉर्थ ईस्ट में, कौन कौन से? सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय, इन सबसे मिलके बना है नॉर्थ ईस्ट। इसको बोलते हैं सेवन सिस्टर प्लस वन। ये सेवन सिस्टर हैं, सेवन स्टेट हैं ये, और इसके साथ में प्लस वन में जाता है सिक्किम। सेवन सिस्टर कौन कौन सी हैं? अरुणाचल प्रदेश, आसाम, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय। देखिए अरुणाचल प्रदेश, आसाम, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा और मेघालय सेवन सिस्टर हैं। और नॉर्थ ईस्ट में इसमें ऐड करेंगे तो प्लस वन सिक्किम भी आ जाएगा। तो सिक्किम में एक नदी प्रवाहित होती है तीस्ता। ये तीस्ता नदी, तीस्ता नदी से लेके नॉर्थ ईस्ट में जितना भी पहाड़ियाँ हैं, जितने भी पहाड़ियाँ इस क्षेत्र में पाई जाएंगी वो आएंगी purvottar की पहाड़ियों के अंतर्गत, purvottar की पहाड़ियों के अंतर्गत। और ब्रह्मपुत्र जिसे दिहांग भी कहा जाता है आसाम में, सॉरी अरुणाचल प्रदेश में, तो ब्रह्मपुत्र से लेके और मिजोरम तक का जो हिमालय क्षेत्र आएगा उसे हम कहेंगे PURVANCHAL HIMALAYA, PURVANCHAL HIMALAYA. इधर ये म्यांमार है, म्यांमार में भी PURVANCHAL HIMALAYA का एक्सटेंशन पाया जाता है। इसे हम कहते हैं अराकान योमा, बंगाल की खाड़ी, वेस्ट बंगाल। देखिए ये हमारा है सिक्किम। सिक्किम में ये है Kanchenjunga पर्वत जो सिक्किम और नेपाल के बॉर्डर पे है, और यहाँ पे बहती है तीस्ता नदी, तीस्ता नदी। और सिक्किम में जो ये पर्वत श्रृंखला है इसका नाम है दार्जिलिंग श्रेणी, जो मध्य हिमालय का हिस्सा है, दार्जिलिंग श्रेणी। दार्जिलिंग शहर जो है वो वेस्ट बंगाल में यहाँ पे नीचे है। इसको हम जूम कर लेते हैं।
देखिए दार्जिलिंग शहर जो है वो यहाँ पे नीचे है इस जगह वेस्ट बंगाल में, लेकिन दार्जिलिंग श्रेणी जो है वो सिक्किम और वेस्ट बंगाल दोनों में फैली हुई है दार्जिलिंग श्रेणी। ज़्यादा जूम हो गया, इसको थोड़ा कम जूम कर लेते हैं, जूम इन कर लेते हैं। ओके, दार्जिलिंग श्रेणी हम समझ गए। आगे हम भूटान वाले क्षेत्र में पढ़ना नहीं है। उसके बाद जो हमारा ये अरुणाचल प्रदेश है, अरुणाचल प्रदेश में ब्रह्मपुत्रा तक, अरुणाचल प्रदेश में ब्रह्मपुत्रा तक जिसे हम दिहांग भी कहते हैं, यहाँ तक हमारा है मुख्य हिमालय। यहीं से हमारा जो हिमालय है वो यू टर्न ले लेता है, साउथ की तरफ मुड़ जाता है, हेयर क्लिप बैंड की तरह। इसे हेयर क्लिप बैंड या अक्ष संज्ञा मोड़ या सिंटेक्सियल बैंड भी कहते हैं। तो ये वाला जो क्षेत्र है ये है हमारा PURVANCHAL HIMALAYA. यहाँ तक मुख्य हिमालय है, यहाँ से PURVANCHAL HIMALAYA है। ये अरुणाचल प्रदेश में बैंड हो जाता है, सिंटेक्सियल बैंड या हेयर क्लिप बैंड या अक्ष संज्ञा बैंड, इसी का नाम है। तो यहाँ पे चार पर्वत श्रृंखलाएँ हैं दिहांग से पहले पहले अरुणाचल प्रदेश में, आप कहेंगे दिहांग से पश्चिम की ओर सीरियली चार पर्वत श्रृंखलाएं हैं। कौन कौन सी? आका, डफला, मिरी, अबोर। देखिए आका, डफला, मिरी, अबोर, आका, डफला, मिरी, अबोर। देखिए आका और डफला को बीच में एक नदी बहती है। नदियों वाला जो नॉर्थ ईस्ट की नदियाँ हमने पढ़ा था, ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र पढ़ा था, उसमें सारी हम पढ़ चुके हैं, फिर भी रिवीजन कर लेते हैं यहाँ पे। देखिए आका और डाफला जो पर्वत श्रेणियाँ हैं उनके बीच में बहती है भरेली नदी, भरेली नदी। डाफला और मिरी के बीच में बहती है रंगा नद, मिरी और अबोर के बीच में बहती है सुबनसिरी। और इन पर्वत श्रेणियों पर इसी नाम की जनजातियाँ, ट्राइब्स पाए जाते हैं, आका, डफला, मिरी, अबोर नाम की, और वो बहुत फेमस हैं झूम खेती के लिए। <coughs> सॉरी, वो झूम खेती करते हैं। और झूम खेती क्या होती है? झूम खेती होती है, देखिए एक जगह पे क्या करते हैं वो पर्वत पे एक जगह को वन को काट छाट के प्लेन एरिया बना लेते हैं और उसको कुछ समय के लिए छोड़ देते हैं आग लगा के उसमें। उससे क्या होता है, वो भूमि उपजाऊ हो जाती है। बरसात यहाँ पे काफ़ी होती है, तो जब वो भूमि उपजाऊ हो जाएगी उस जगह पे वो खेती करने लगते हैं। लेकिन कुछ समय के बाद क्या होता है, ये जगह फिर से अनफर्टाइल हो जाती है, फर्टिलिटी कम हो जाती है। तब वो क्या करते हैं, इस जगह को छोड़ के चले जाते हैं, दूसरी जगह शिफ्ट हो जाते हैं और वहाँ पे वन को काट के, काट छाट के वहाँ पे खेती करने लगते हैं। दो तीन साल के बाद जब ये जगह अनफर्टाइल हो जाती है तो वापस वो इसी जगह पे आके खेती करने लगते हैं। इसलिए वो शिफ्टिंग करते रहते हैं, शिफ्टिंग करते रहते हैं एग्रीकल्चर को, इसे कहते हैं झूम खेती, शिफ्टिंग। कौन करते हैं ये? <coughs> ये शिफ्टिंग का काम कौन करते हैं? जो ट्राइब्स रहते हैं। कहाँ पे? आका, डफला, मिरी, अबोर पर्वत श्रेणियों पर। उसके बाद हम चलते हैं PURVANCHAL HIMALAYA में। ये purvottar हिमालय की पर पहाड़ियाँ थी, अभी PURVANCHAL HIMALAYA भी purvottar हिमालय में ही आएगा, लेकिन ये PURVANCHAL HIMALAYA वाले को हम देख लेते हैं। यहाँ से जब सिंटेक्शियल बैंड होता है, अक्षसंज्ञ मोड़ होता है हिमालय का, सबसे पहले अरुणाचल प्रदेश में जो पहाड़ियाँ आती हैं उनका नाम है मिसमी, मिसमी हिल्स। ये देखिए, ये है मिसमी हिल्स, मिसमी हिल्स।
और मिसमी हिल्स की जो सबसे ऊंची पर्वत चोटी है उसका नाम है कड़ाफा बूम। ये क्वेश्चन एग्जाम में आया था कि मिसमी हिल्स कहाँ पाए जाते हैं? अरुणाचल प्रदेश में पाए जाते हैं। इसकी सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? कड़ाफा बूम, कड़ाफा बूम। मिसमी हिल्स के दक्षिण में एक नदी बहती है, कौन सी नदी है? लोहित नदी है, ये लोहित नदी है। तो लोहित नदी दो पर्वत श्रेणियों को अलग अलग विभाजित कर देती है। लोहित के नीचे ही अरुणाचल प्रदेश में पाया जाता है पटकाई बूम। ये देखिए पटकाई बूम है, नीचे वाला पटकाई बूम है, ऊपर वाला मिसमी है। मिसमी हिल्स और पटकाई बूम अरुणाचल प्रदेश में पाए जाते हैं। उसके बाद हम चलते हैं नागालैंड। नागालैंड में जो पहाड़ियाँ पाई जाती हैं उनका नाम है नागा हिल्स। ये नागा हिल्स हैं, नागा हिल्स। और नागा हिल्स की जो ऊंची पर्वत चोटी है उसका नाम है सरामती। सरामती नागा हिल्स की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है सरामती। आगे मणिपुर और नागालैंड के बॉर्डर से होते हुए असम वाले क्षेत्र में एक पर्वत श्रेणी है, इसका नाम है बरैल पर्वत श्रेणी। बरैल पर्वत श्रेणी ये कहाँ पे है? नागालैंड और असम में है, मणिपुर में नहीं है। नागालैंड और असम में है बरैल पर्वत श्रृंखला, जो कि पूर्व PURVANCHAL HIMALAYA का हिस्सा है। उसके बाद हम चलते हैं मणिपुर। मणिपुर में देखिए दो पर्वत श्रेणियाँ पाई जाती हैं पैरेलल एक दूसरे के। जो पूर्व में है ये पूर्व है, ईस्ट है, ये जो ईस्ट में है वो है पूर्वी मणिपुर की पहाड़ियाँ, और जो पश्चिम में है इसे कहते हैं हम लैमाटोल की पहाड़ियाँ। पश्चिम में है लैमाटोल की पहाड़ियाँ, पूर्व में है पूर्वी मणिपुर की पहाड़ियाँ। और इन दोनों में जो बरसात का पानी होता है तो बीच में भर जाता है, तो बीच में एक बहुत ही सुंदर खूबसूरत रमणीय क्षेत्र बन जाता है जिसे हम कहते हैं लोकटक झील। लैमाटोल और पूर्वी मणिपुर के बीच में है लोकटक झील, जो कि एक तैरती हुई झील है और मणिपुर की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है, नॉर्थ ईस्ट की भी सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। और इस पर एक तैरता हुआ पार्क भी है, तैरता हुआ floating national park only in the world Loktak झील में है। ये हम ऑलरेडी जब हमने पढ़ा है geography of north east India, उसमें हम डिटेल से सारी चीज़ें डिस्कस कर चुके हैं। उसके बाद हम चलेंगे मणिपुर के आगे क्या आएगा? मणिपुर के आगे मिजोरम आ जाएगा। तो मिजोरम में जो पहाड़ियाँ पाई जाएंगी वो हैं मिजो की पहाड़ियाँ, मिजो पहाड़ियाँ। और मिजो पहाड़ियों में एक बड़ा फेमस माउंटेन है ब्लू माउंटेन, ब्लू माउंटेन। तो ब्लू माउंटेन कहाँ पे है? मिजो पहाड़ियाँ में। मिजो पहाड़ियाँ कहाँ है? मिजोरम में है, पूर्वांचल पहाड़ का हिस्सा है, पूर्वांचल श्रृंखला का हिस्सा है, PURVANCHAL HIMALAYA का। PURVANCHAL HIMALAYA कहाँ से हुआ? देखिए मिसमी से लेके ब्लू माउंटेन तक जो है ये PURVANCHAL HIMALAYA है। इसी में ये त्रिपुरा में भी पाई जाती हैं, त्रिपुरा की पहाड़ियाँ, ये भी इसी का हिस्सा आती हैं। ठीक है, ये हमारा PURVANCHAL HIMALAYA हो गया। PURVANCHAL HIMALAYA को ही म्यांमार में भी इसका यहाँ पे एक्सटेंशन पाया जाता है। म्यांमार में भी यहाँ पर्वत श्रृंखलाएँ हैं और उन, उन पर्वत श्रृंखलाओं को हम कहते हैं अराकान योमा। हिमालय को म्यांमार में अराकान योमा के नाम से जाना जाता है। उसके आगे हम देखेंगे कि यहाँ पे यहाँ पे भी कुछ पर्वत पर्वत या पठार कहें हमें, कुछ चोटियाँ हैं, यहाँ पे भी पहाड़ियाँ हैं जो कि हिमालय पर्वत का हिस्सा नहीं है लेकिन purvottar की पहाड़ियाँ हैं। आगे देखते हैं उनको। देखिए एक बार फिर से हम डिस्कस इसको रिवीजन करेंगे।
ये सिक्किम, सिक्किम में हमारी है दार्जिलिंग श्रेणी जो कि मध्य हिमालय का हिस्सा है, ठीक है। सिक्किम में हमारी है दार्जिलिंग श्रेणी जो मध्य हिमालय का हिस्सा है। तीस्ता नदी इसको बीच से काट के अलग करती है, इसके बीचों बीच से बहती है, ठीक है। उसके बाद यह है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में ब्रह्मपुत्रा नदी या दिहांग भी कहेंगे, दिहांग नदी तक है हमारा मुख्य हिमालय, ठीक है। इस मुख्य हिमालय में यहाँ पे चार पर्वत श्रेणियाँ हैं जो शिवालिक का अलग अलग नाम या मध्य हिमालय का अलग अलग नाम है। कौन कौन सी? आका, डफला, मिरी, अबोर। आका, डखला, आका, डफला, मिरी, अबोर नदियाँ इनको अलग करती हैं। आका को डफला से अलग करती है भरेली, डफला को मिरी से अलग करती है रंगा नदी, और मिरी को अबोर से अलग करती है सुबनसिरी। उसके बाद जैसे ही हम दिहांग से आगे जाते हैं तो दिहांग से आगे हमारा जो हिमालय है वो बन जाता है अब purvottar हिमा PURVANCHAL HIMALAYA. PURVANCHAL HIMALAYA यहाँ तक था मुख्य हिमालय, ये है PURVANCHAL HIMALAYA. यहाँ पे इसने सिंटेक्सियल बैंड हुआ, हेयर क्लिप बैंड हो गया। तो अरुणाचल प्रदेश में ही PURVANCHAL HIMALAYA की जो सबसे उत्तरी श्रेणी है वो है मिसमी, और मिसमी के बाद आता है पटकाई बूम। इन दोनों के बीच में बहती है लोहित नदी। नागालैंड में जो हमारी पर्वत श्रृंखला है उसका नाम क्या है? उसका नाम है नागा हिल्स। नागा हिल्स और सरामती इसकी सबसे ऊंची चोटी है। मणिपुर में जो श्रृंखला है उसका नाम है पूर्वी मणिपुर, और ये पूर्वी मणिपुर जो पूर्व में है और पश्चिम में है लैमाटोल की पहाड़ियाँ, और इन दोनों के बीच में पाई जाती है हमारी longest fresh water lake of north east या फ्लोटिंग आइलैंड्स हैं, इसके अंदर फ्लोटिंग आइलैंड्स हैं। और ये रामसर साइट के साथ के साइट के अंतर्गत भी आता है। कौन सी झील है ये? लैमाटोल झील, लोकटक झील, सॉरी लोकटक झील। उसके बाद हम मिजोरम में चलेंगे तो मिजोरम में मिजोरम मिजोरम पहाड़ियाँ पाई जाती हैं, मिजो पहाड़ियाँ, और यहाँ पे है बड़ा फेमस माउंटेन ब्लू माउंटेन। ये जो हमारी लोकटक झील है ना, इसमें एक नेशनल पार्क भी है। उस नेशनल पार्क का नाम है Keibul Lamjao national park. Keibul Lamjao national park जो कि दुनिया का ओनली फ्लोटिंग नेशनल पार्क है। त्रिपुरा में है त्रिपुरा रेंज, त्रिपुरा की त्रिपुरा पहाड़ियाँ, और नागालैंड और आसाम के अंदर हैं हमारी बरेल की पहाड़ियाँ, बरेल की पहाड़ियाँ। ये सब पूरा हिस्सा है हमारा PURVANCHAL HIMALAYA का। इसके अलावा हमारा जो ये शिलोंग है, जो शिलोंग का पठार है, ये पठार है, ये ये हमारे PURVANCHAL HIMALAYA का हिस्सा नहीं है, ये पठार का हिस्सा है। कौन से पठार का? प्रायद्वीपीय पठार का हिस्सा है मेघालय में। तो मेघालय में तीन पहाड़ियाँ पाई जाती हैं, गारो, खासी, जयंतिया। गारो, खासी, जयंतिया। गारो, खासी, जयंतिया पे उसी नाम की ट्राइब्स जनजातियाँ भी निवास करती हैं, गारो, खासी और जयंतिया। जो मेघालय की कैपिटल है शिलोंग, वो खासी पहाड़ी पे बसी हुई है और उसे शिलोंग पठार भी कहते हैं। ये हमारे प्रायद्वीपीय पठार का हिस्सा है। हमने प्रायद्वीपीय पठार चैप्टर के बारे में डिस्कस किया था तो हम इस डिटेल से जान चुके हैं, ठीक है। एक ये मिकिर मिकिर पहाड़ियाँ भी पाई जाती हैं आसाम के अंदर, मिकिर पहाड़ियाँ पाई जाती हैं। ये भी इसी का एक्सटेंशन है, किसका? प्रायद्वीपीय पठार का।
इतनी पर्वत श्रेणियाँ और पहाड़ियाँ पाई जाती हैं हमारे नॉर्थ ईस्ट में। एक क्वेश्चन भी हम डिस्कस कर लेते हैं। उत्पत्ति की दृष्टि से निम्न पर्वत श्रेणियों में सबसे नवीनतम कौन सी है? देखिए अजंता श्रेणी कहाँ है? अजंता श्रेणी महाराष्ट्र में है, ठीक है। पालाकोंडा, पालाकोंडा हमारा पूर्वी घाट का हिस्सा आंध्र प्रदेश की पर्वत श्रृंखला है। कैमूर, कैमूर मध्य प्रदेश में पाई जाती है, ठीक है। और पटकाई श्रेणी, पटकाई बूम कहाँ है बताइए? पटकाई श्रेणी जो है वो अरुणाचल प्रदेश में है, और अरुणाचल प्रदेश में है, ये हिमालय का हिस्सा है, हिमालय में भी PURVANCHAL HIMALAYA का हिस्सा है। और ये सारे के सारे हमारे किसका हिस्सा हैं? ये सारे के सारे हमारे प्रायद्वीपीय पठार का हिस्सा है तीनों। तो प्रायद्वीपीय पठार पुराना है और हिमालय नया है, तो इसलिए पटकाई श्रेणी इनमें नवीनतम होगी, पटकाई श्रेणी इनमें नवीनतम होगी। important question. तो इस तरह से हमने देखा हमारा नॉर्थ ईस्ट हिमालय और पूर्व purvottar की कुछ पहाड़ियों के बारे में हम डिस्कस कर लिया है। अगले चैप्टर में हम देखेंगे हमारा ट्रांस हिमालय और हिमालय के दर्रे। तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।